lantrani news में आपका स्वागत है। देखिए आज की खास खबर। Bihar Me Maojud Shershah Suri Ke Maqbare Ko Kaha Jaata Hai 'Dusra Taj Mahal'. आइए जानते हैं पूरी खबर। बिहार का वो ऐतिहासिक नगर जो शेरशाह सूरी के गौरवशाली अतीत को अपने अंदर समेटे हुए हैं, यहाँ स्थित है शेरशाह सूरी का मकबरा, जो एक ऐतिहासिक धरोहर और वास्तुकला की उत्कृष्टता का उदाहरण है। शेरशाह सूरी के मकबरे को दूसरा ताजमहल भी कहा जाता है। शेरशाह सूरी, जिन्होंने भारत के इतिहास में एक महत्वपूर्ण स्थान हासिल किया, उनके मकबरे का निर्माण उनकी मृत्यु के बाद उनके पुत्र के द्वारा कराया गया है। ये मकबरा बिहार के रोहतास जिले के सासाराम में स्थित है और इसे उनकी शाही भव्यता का प्रतीक माना जाता है। मकबरे की वास्तुकला में लाल बलुआ पत्थर का उपयोग किया गया है, जो इसे और शानदार और मजबूत रूप प्रदान करता है। मकबरे का प्रमुख आकर्षण इसका विशाल गुंबद है, जो शेरशाह सूरी के शासनकाल की महानता को दर्शाता है। मकबरे के चारों ओर एक सुंदर बाग बगीचा और एक बड़ा जलाशय भी है, जो इसके शाही वातावरण को और बढ़ाता है। इसकी संरचना में खास ध्यान दीवारों पर की गई नक्काशी और सजावट पर दिया गया है, जहां विभिन्न प्रकार की कलाकृतियां और आभूषण आपको उस काल की कला और शिल्प कला की झलक दिखाते हैं। मकबरे के अंदर शेरशाह सूरी की जो समाधि है, वो एक साधारण लेकिन प्रभावशाली डिज़ाइन के साथ बनाई गई है। मकबरे का डिज़ाइन न केवल शेरशाह सूरी की ऐतिहासिक महत्वता को दर्शाता है, बल्कि उस समय की वास्तुकला और इंजीनियरिंग के उत्कृष्ट नमूनों को भी उजागर करता है। शेरशाह सूरी का मकबरा आज भी एक प्रमुख ऐतिहासिक स्थल है, जो न केवल शेरशाह सूरी के जीवन और उनके योगदान की याद दिलाता है, बल्कि भारतीय वास्तुकला और संस्कृति की धरोहर की भी एक अनमोल झलक प्रस्तुत करता है। ऐसी ही ताज़ा खबरों के लिए देखते रहिए lantrani News Live।
Like कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। बेल आइकॉन का बटन दबाना ना भूलिए और देखते रहिए lantrani News Live।